हेलो दोस्तों, केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia की मां madhavi raje scindia का अंतिम संस्कार राजसी परंपरा के अनुसार कटोरा ताल के सामने स्थित सिंधिया घराने की छतरी में आज किया जाएगा। वहीं अस्थि संचय की क्रिया 17 मई शुक्रवार को की जाएगी और आज सुबह दिल्ली से madhavi raje scindia की पार्थिव देह ग्वालियर लाने के बाद अंतिम दर्शन के लिए रानी महल में रखी जाएगी। दोस्तों, जानकारी के मुताबिक गुरुवार सुबह 11 बजे पार्थिव देह ग्वालियर लाई जाएगी। यहां दोपहर 3 बजे तक अंतिम दर्शन के लिए रखी जाएगी। शाम 5 बजे सिंधिया छतरी पर उनका राजसी परंपरा के अनुसार अंतिम संस्कार किया जाएगा। उनके अंतिम संस्कार के लिए 2 क्विंटल चंदन व 2 क्विंटल आम की लकड़ी मंगाई गई है। वहीं आज ग्वालियर में कई वीवीआईपी और वीआईपी के साथ राजघरानों के सदस्य आ रहे हैं। इनमें कई दिग्गज नेता तो कई मुख्यमंत्री भी शामिल हैं। यही कारण है कि इनकी सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए ग्वालियर में आज चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात रहेगी। इसके साथ ही ट्रैफिक डाइवर्ट भी किया गया है। तो वहीं दूसरी तरफ एसपी धर्मवीर सिंह के मुताबिक 2000 से ज्यादा जवान व अफसर तैनात किए गए हैं। एयरपोर्ट से लेकर सिंधिया छतरी परिसर तक किलेबंदी की गई है। जानकारी के मुताबिक राजमाता madhavi raje scindia का पार्थिव शरीर दिल्ली के सफदरगंज स्थित बंगले से 10 बजे दिल्ली एयरपोर्ट से ग्वालियर के लिए रवाना होगा, जो कि दस बजकर पैंतालीस मिनट में ग्वालियर एयरपोर्ट पहुंचेगी। यहीं से पार्थिव देह सीधे रानी महल के लिए।